आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं डाउट नट लाइब में कलम ने चैप्टर सुरू किया था नहीं पेर ओफ लीनियर एक्विशंस इंटू वेरियबल्स तो कल के क्लास में क्या था इसके बारे में अपन ने शुरुआ तो आज इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे ग्राफिकल मेथड क्या होता है कैसे अपन सॉल्व करते हैं ग्राफिकल मेथड से क्वेस्चिन उसके बारे में आज की क्लास में अपन करने वाले हैं बात पैर अफ लीनियर एक्विशंस यह जैसा कि कल की क्लास में देखा था अपनने की जो यार लीनियर एक्वेशन इंट दो स्ट्रेट लाइन्स को रिप्रेजेंट करेंगे इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं दो स्ट्रेट लाइन्स को कि टू स्ट्रेट लाइन्स तेसमें तोटाल अपने पास बेटा तीन केस हो सकते क्या क्या तो सकते केस नमबर 1 कि या दोलों लाइन इंटरसेक्टिंग कि एक लाइन ऐसी है और एक लाइन ऐसी दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे है बैटा दोनों एक दूसरे को इंटरसेट कर रही हो दूसरे केस क्या हो सकता है बैटा दूसरे केस कि यार दोनों पैरलेल भी हो सकते दोने स्ट्रेट लाइन पैरलेल यह पैरलल स्ट्रेट लाइन से एक दूसरे के पैरलल में चलती रहेगी हमें सा ठीक है और थर्ड केस अपने पास आ सकता है कोइंसीडेंट थर्ड केस क्या हो सकता है अपने पास कोइंसीडेंट लाइन ठीक है एक के उपर एक यह एक लाइन है और इसके जस्ट उपर दूसरी वाली लाइन है ठीक है बटा तीन केस हो सकते हैं अपने पास एक यह हो सकता है कि भाईया दोनों एक दूसरे के आस पास चल रही एक दूसरे के उँपर चल रही एक जहां से एक पास हो रही है वहीं से pair of linear equation pair of linear equation को graphical method से कैसे solve करेंगे इसकी बात आ रही है यह solution क्या होता है solution x और y का ऐसे values जो दोनों equation को satisfy करता हो है के नहीं क्या है solution क्या है बटा x and y की ऐसी values जो दोनो equations को satisfy करता हो यह अपने पास एक equation यह a1 x plus b1 y plus c1 equal to 0 एक यह a2 x plus b2y plus c2 equal to 0 ठीक है बटा अब यहाँ पर अपने पास solution क्या है x and y की ऐसी values जो दोनों equations को satisfy करती हो ठीक है अब दोनों equation को satisfy करने वाली x की value चाहिए अब जैसे माल लो यह तो इस वाली लाइन पर जितने भी point है वह सारे जितने भी point इस line पर है वह सारे इस equation को satisfy करेंगे similarly यह दूसरी लाइन यहाँ पर जितने भी point है वह सारे वह सारे इस वाली यह intersect करेंगी क्या करेंगी बैटा जहां पर यह intersect करेंगी वो अपने पास क्या हो जाएगा यह अपने पास इन दोनों का solution हो जाएगा समझ रहे हो बात को मतलब x and y की एसी values जो एक साथ दोनों equations को satisfy कर रहे हैं इस पर जितने point वो सारे इसकी equation को satisfy कर रहे हैं तो दोनों को साथ कौन से point satisfy कर रहे हैं एक ही point आएगा जहां पर यह दोनों intersect कर रहे होंगी है कि नहीं बटा तो जो point of intersection होगा वो इन दोनों का common solution हो जाएगा अब यहार यहां पर देखें यहां पर एक point of intersection है तो इसका लिख देंगे अपन unique solution जब अपने पास दोनों lines intersecting होंगी हावट आप भी बताएंगे रुको ठीक है homework के बारे में discuss करेंगे आखरी में जहां पर यह दोनों line intersect करेंगे उसको क्या बोलेंगे अपन कि यूनीक solution अगर intersecting line है और अगर parallel lines है तो क्या कभी मिलेंगी क्या यह parallel lines कभी मिलेंगी कोई ऐसा point आएगा जो दोनों करेंगे उपर से ही चल रही होंगे तो जितने भी point होंगे सारे दोनों equation को satisfy कर रहे होंगे इसको आपन बोल देंगे इन्फाइनाइट solution कौन से solution बोल देंगे इनको बटा इन्फाइनाइट solutions बोल देंगे जो दोनों line coincident होईगी तो इत्ती सी बात है अब इनके लिए condition भी जाल लेते हैं यह क्या condition है intersecting lines के लिए जो condition होती है वो क्या होती है पहले वाले के लिए intersecting lines के लिए condition होती है a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 अगर ऐसा होगा तो यह दोनों intersecting line कौन सी होंगी intersecting lines टेकर बटा अगर ऐसा हुआ a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 तो बटा यह कौन सी लाइन हो जाएंगी यह अपने पास हो जाएंगी parallel lines यह पहले के लिए हो गया यह parallel lines यह दूसरे के लिए and coincident lines के लिए क्या हो जाएगा बटा coincident line के लिए हो जाएगा a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 यह अपने पास हो गया coincident line के लिए यह total अपने पास तीन केस बन सकते हैं या तो दो लाइन intersect करेगी या दो लाइन parallel होगी या दो लाइन एक दूसरे को उपर चलेगी यह coincident होई अब देखें किस तरह के सवाल हमसे पूछे जा सकते हैं उसके बारे थोड़ थोड़ी चर्चा कर लेते हैं ठीक है थोड़ा सा चलते थोड़ा सा इसके screenshot ले ले सबी लोग जिसको भी जर्वत हो उसका इसका screenshot ले सकता है फटाक से ले ले थोड़ा आगे चलने की कौशिश करेंगे ले ले लिए screenshot थोड़ा सा आगे चलते हैं यह अपने पास क्या बोल रहा सोल्व ग्राफिकली दी सिस्टम ऑफ इकवीशन सोल्व ग्राफिकली दी सिस्टम ऑफ विकेशन एक दे रहा आपने पास x plus y equal 2 3 x plus y equal to 3 दूसरा आपने पास दे रहा है 3x minus 2y is equal to 4 दो equations दे रहा है कैसे इनका ग्राफ ड्रो करते हैं कल बताया था अपन ने table बना लेते table बना लेते table कैसे बनेगी बटा यह अब x और y अगर x का value 1 होगा तो y का value 2, x का value 2 होगा तो y का value 1, दो ही point बहुत है, इसके लिए भी table बना लेते हैं, x, y, कोशिस करें कि ऐसे point ले जो integer हूँ, ठीक है, तो इसके लिए अगर अपन क्या रखेंगे, y का value 1 रखेंगे, x कितना आजाएगे, 2 इधर जाएगा, 6 होजाए, x एक्वाल टू आजाएगे, 2, बना अगर y का value अपन, कितना रखेंगे, एक point और ले लेते हैं, y का value, ऐसा रख लेते हैं, y का value 4 रख लेते हैं, y का value 4 रखेंगे, 2 इंटो 4, 8 उधर जाएगे, 12, 3 से divide करेंगे, तो 4, एक 4, 4 आजाएगे, ठीक बटा, दोनों पर दोदो point पता चलके, अब आपना आगे graph पर, यह graph पर आगे, यह positive x-axis, यह negative x-axis, यह positive y-axis, यह negative y-axis, 1, 2, 3, 4, 5, minus 1, minus 2, minus 3, यह हो जाएगा, अपने पास, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, ऐसा हो जाएगे, ठीक है, पहले वाले के लिए देखते हैं, x equal to 1 and y equal to 2, color change कर लेते हैं, इंक का color, पहले वाले को red से बना लेते हैं, x equal to 1, x पर 1 चलना है और y पर 2, इस तरह से चलना है, ठीक है, यह अपने पास point हो जाएगा, इस point को मैं mark कर रहा हूं क्या, 1, 2, दूसरा point क्या है बटा, 2, 1, क्या चलना है, x पर 2 चलना, y पर 1, x पर 2 चलना, y पर 1, तो यह दूसरा point होगा, ठीक है बटा, तो इन दोनों को कर लेते हैं, कुछ इस तरह से यह line, अपने पास pass, कुछ इस तरह से line pass हो जाएगा, तुम लोगों के पास तो graph भी होगा और scale भी होगा तो अच्छी line बना सकते हो, ठीक है, यह अपने पास किसकी equation आ गई, किसकी line आ गई, x plus y equal to 3, ठीक है बटा, दूसरी line देखते हैं, दूसरी line किस तरह से बनेगी, दूसरी line कैसी बनेगी, x equal to 2 and y equal to 1, x equal to 2, y equal to 1, एक point तो यह आ गया, x equal to 4 and y equal to 4, यह 4, 4, यहीं आ जाएगा 4, 4, यह point 4, 4 है, इन दोनों को join कर दें, इन दोनों को आपने कर लिया है join, तो यह दोनों join होके, कुछ इस तरह से pass हो जाएगी, तो यह वाला जो अपने पास दोनों पर common point है, point of intersection कहा पर आ रहा है बटा, 2,1 पर, 2,1 पर point of intersection आ रहा है तो आपन कह देंगे कि इसका एक unique solution है, और unique solution कहा है, unique solution अपने पास कहा है, x equal to 2 and y equal to 1, यह अपने पास इसका solution, इस तरह से graphical method से अपन equations को करेंगे solve, यह अपने पास अगला सवाल है, अच्छा quiz जल्दी से दे दो, अभी बताएं कि condition क्या है, parallel lines की, 45 seconds का समय है, आप लोगोंने बोला था, 45 seconds का समय है, आप लोगोंने बोला था, देना, 45 है, यह रपनने. Question number two, for what value of k do the equations represent lines intersecting at a unique पॉइंट एक के किस वेल्यू के लिए ये दोनों जो एक्वेशन्स दिरखिये उनीक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी पहला सवाल देखते हैं यह पहला सवाल 3X प्लस 2KY तो यहर पर्लेल लाइन्स के लिए बताएं क्या थी कंडिशन पर्लेल लाइन्स यह थी के पहल्त पहले इनको कर लेता है सपोज दिस इस एफन एकस प्लस 2 वेलेग करना पढ़ेगा प्लस C1 एकल टो जीडू यह अपने पास ए 2X प्लस B2Y प्लस C2 एकल टो जीडूँ इसको थोड़ा सा modify करना पड़ेगा 3x plus 2ky minus 2 is equal to 0 ठीक है तो यहाँ पर a1 आजाएगा 3 b1 आजाएगा 2k and c1 आजाएगा minus 2 यहाँ से देखेंगे तो a2 आजाएगा बेटा किता 2 b2 आजाएगा 5 and c2 आजाएगा किता 1 यह वाली कंडिशन में पुट करना थे a1 अपॉन a2 3 upon 2 is equal to b1 upon b2 2k upon 5 is not equal to c1 upon c2 minus 2 upon 1 ठीक है इन दोनों को equate करेंगे तो यहाँ से अपने पास के का value क्या जाएगा यह हो जाएगा cross multiplication कर यह इधर multiply हो एधर multiply तो 15 is equal to 4k तो k equal to क्या जाएगा 15 upon 4 यह जाएगा 4 parallel lines एक बात ध्यान रखें कि यार यह जो है इसके equal नहीं होना चाहिए इससे देख लेना 3 upon 2 minus 2 के equal नहीं है इसलिए यह parallel lines हो जाएगे ठीक है बाटा तो इसका answer आजाए 15 upon 4 d answer आजाएगा बाटा यही shortcut method a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 यह क्या बोल रहा है for what value of k do the equations this and this represent two intersecting lines at a unique point बटा वो end क्या है मतलब जहां पर intersect करेंगी वो solution है end थोड़ी होता है थेक है तो intersecting lines के लिए क्या है condition कोई बताएगा के रहन तो तुम तो बाते करने लग जाओ intersecting lines a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 यह condition थी के intersecting lines के लिए यहां पर a1 b1 c1 निकाल लेता है यह a1 x plus b1 y plus c1 equal to 0 के एकोल यह a2 x plus b2 y plus c2 equal to 0 थोड़ा सा modify करना पड़ेगा kx minus 2y minus 3 equal to 0 यह 3x plus y minus 5 equal to 0 तो a1 आजाएगा k b1 आजाएगा अपने पास किता माइनस 2 और c1 आजाएगा minus 3 a2 आजाएगा बेटा 3 b2 आजाएगा 1 और c2 आजाएगा minus 5 क्या चाहिए हम इतनी सी बात से a1 upon a2 is not equal to b1 upon b2 तो k upon 3 is not equal to b1 upon b2 minus 2 upon यह हो जाएगा क्या minus 2 upon 1 इसको इधर multiply कर लेंगे तो k is not equal to minus 6 यह अपने पास इसका उत्तार आजाएगा k minus 6 के बराबर नहीं होना चाहिए यह देखो यह बुल रहा है all real values except minus 6 d answer आजाएगा क्या होना चाहिए के minus 6 के अलावा कोई भी values ले सकता है यह बुल रहा है के minus 6 के equal नहीं होने चाहिए तो कोई भी real value ले सकता है किसके अलावा minus 6 के अलावा इसका ले लो screenshot फिर आपन भागते थोड़ा आगे चले यह एक सवाल है अपने पास फिर से आपने पास फिर सकता है क्या है 2x plus 4y is equal to 10 and 3x plus 6y is equal to 12 इसको compare कर लाए a1x plus b1y plus c1 is equal to 0 इसको भी compare कर लाए तो a2x plus b2y plus c2 equal to 0 a1 आजाएगा 2 b1 आजाएगा 4 c1 minus 10 a2 आजाएगा 3 b2 आजाएगा 6 c2 आजाएगा minus 12 तो क्या होना चाहिए parallel lines के लिए क्या थी condition a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2 a1 upon a2 क्या जाएगा 2 upon 3 यह जाएगा 4 upon 6 यह जाएगा minus 10 upon minus 12 यह तो 2 से cancel होगे 2 upon 3 ही आजाएगा यह किता हो जाएगा minus minus 5 by 6 यह दोनों तो equal है बर यह इसके equal नहीं है तो parallel lines हो जाएगी अब graphical method देख लेते हैं किस तरह से इनका graph बनेगा दोनों का देख लेते हैं तो यह अपने पास दे रहाएगा 2x plus 4y is equal to 10 यहां से table बना लिए x,y x और y के क्या-क्या value जाएगे ऐसा रख लेगा x equal to 1 रखेंगे तो y equal to किता जाएगे 2 उदर जाएगे y equal to 2 आ जाएगे उसके बाद x equal to 3 रख लेगा x equal to 3 रखेंगे यह 2 into 36 उदर जाएगे minus 10 minus 64 तो y equal to 1 आ जाएगे दूसरी अपने पास क्या है यह 3x plus 6y equal to 12 xy x equal to 0 रखेंगे तो y equal to 2 आ जाएगे and x equal to क्या रखेंगे x equal to 2 रख लेते x equal to 2 रखेंगे तो y equal to 1 3 into 2 6 उदर जाएगे minus 12 minus 6 6y equal to 6 तो y equal to 1 ठीक बटा अब दोनों का बना लेते हैं ग्राफ यह positive x-axis यह negative y-axis x-axis यह y-axis यह negative y-axis 1 2 3 4 1 2 3 4 minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 1 minus 2 minus 3 देखें पहले वाली लाइन कहां पर 1,2 पर 1,2 एक्स पर 1 चलना वाई पर 2 यह वाला पॉइंट हो जाएगा एक पॉइंट आगे एक्स पर 3 चलना वाई पर 1 एक्स पर 3 वाई पर 1 यह है ठीक है दोनों को कर लें जोइन दोनों को जोइन कर लेते हैं ठीक है उसके बाद दूसरे वाली लाइन दूसरे वाली लाइन एक्स पर 0 वाई पर 2 तो जीरो कॉमा टू तो कहीं यह आ जाएगा एक पॉइंट होगा फिर कहा है 2,1 2,1 कहा पाएगा 2,1 यहां पाएगा इन दोनों को जोइन करेंगे तो यह भी इसके साथ साथ ऐसा ही चलती रहेगी अ तेख पटा हाँ पटा नौ सॉलीशन नहीं बोल रहा है जो नौ सुलीशन नौ सुलीशन किसके लिए होते थे परलल लाइन्स के लिए यह न बताया शुरू आप कहा गया यह रहा परलल लाइन्स के लिए नौ सॉलीशन तो परलल लाइन्स होंगी तभी नौ सॉलीशन होगा इत्ती शी तो बात यही तो बोल रहा है ठीक है दोनों का ग्राफ बनाना सिंपल सी बात है एक्स और य की दो-दो विल्यूज ले लो एक पॉइंट आगया 1,2 एक आगया 3,1 इन दोनों को जोडने पर पहली लाइन आ गई फिर दूसरे के लिए अपने पास क्या है बटा बोर्ड में असली ग्राफ आपको मिलेगा बोर्ड में असली ग्राफ आपने को मिलेगा ठीक है दूसरे के लिए क्या आगया अगला देखते हैं क्या बोल रहा है तो ग्राफिकली देटी सिस्टम of equations has infinitely many solutions ठीक है देखते हैं तो पहली एक्वेशन अपने पास 3x-y equal to 2 and दूसरी एक्वेशन है 9x-3y equal to 6 इसको थोड़ा इधर ले आते 3x-y-2 equal to 0 और 9x-3y-6 equal to 0 यह अपने पास a1x plus b1y plus c1 equal to 0 a2x plus b2y plus c2 equal to 0 अच्छा स्क्रीन सोट लेना था हां यह आप ले लो स्क्रीन सोट बैटा वाइट बोर्ड में ग्राफ से नहीं दिखा सकते हैं मतलब कैसे दिखाना है ग्राफ से ले लिए स्क्रीन सोट अब ग्राफ पेपर लेकर आना मुश्किल है थोड़ा यह बैसाब जो अनुराग है थोड़ा पढ़ाई पर ध्यान दो आप नहीं तो मेरे पास सबका नंबर है सबकी वाट लगा सकता हूं कभी भी थोड़ा बातने कम करें और पढ़ाई पर ध्यान दें तो बटाएं वन आजाए गा अपने पास 3 दी यह बवना जाए गा माइन सीवन आजाए गा माइनul से गध आजाएगा माइनस 3 C2 आजाएगा माइनस 6 ठीक है बटा तो अपने पास क्या थी अपने पास कोइंसीडेंट लाइन्स की कंडिशन क्या थी कोइंसीडेंट लाइन्स ऐसा था क्या एवन अपॉन A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 A1 upon A2 निकाले A1 upon A2 किता है यह 3 upon 9 1 by 3 हो जाएगा 3 से माइनस 6 2 3 जा 6 यह भी बन भाई था है तीनों equal आ गए ठीक है अब ग्राफ बना के भी देख लेते हैं इस पर 3 X minus y equal to 2 यहां पर क्या point ले सकते हैं xy x equal to 0 ले ले लेंगे तो y equal to क्या हो जाएगा माइनस को 2 और x equal to 1 ले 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 लो फो इक्सी एक यह हो जाएगा 3 माइनस Y equal 2 Y उधर चल जाए तो यह भी बन आ जाएगा एक 1 को माइन बना जाएगा दो point आ गए है ठीक है उसके बाद जो दूसरी लाइन है अपने पास का है 9x minus 3y is equal to 6 xy x equal to 2 ले लेंगे तो क्या हो जाएगे 18 और 3y ऐसा लिख लेते हैं 9x minus 6 equal to 3y x equal to 2 लेंगे तो 9 2 जा 9 to the 18 minus 6 12 एंड यह जाएगा 4 12 upon 3 4 ठीक है और के ले ले x equal to 3 ले लेगा x equal to 3 लेंगे तो 27 minus 6 21 upon 3 7 अजाए 3,7 अब ग्राफ बना लेते हैं तुम लोग मेरी बात मानते हो क्या बाते करना बंद करते हो क्या जो मैं तुमारी बाते मानूं बताओ तुम अपने ही साहब से चलते हो अपने ही साहब से चलेंगे बताओ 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 ठीक है तो पहले बाले कर देते हैं 0, minus 2 x पर 0 चलना है y पर minus 2 पर उनका color change कर लेते हैं x पर 0 और y पर minus 2 यह है कि 0, minus 2 दूसरा point क्या लेना है 1,1 यह 1,1 यह 1,1 यह 1,1 ठीक है हाँ ले सकते हैं बटा कोई समस्य नहीं हो ठीक है तो यह अपने पास कुछ है इस तरह की बन जाएगी लाइन ठीक है दूसरे वाली भी बना लेते हैं हाँ दूसरे वाले में कहा है 2,4 2,4 कहां पाए यह 2 यह 4 कहीं यह पाजाएगा 2,4 यह वाला point यह फिर कहा है point 3,7 3,7 यह 3,7 थोड़ा से यहां पाजाएगा तो इन दोनों point को भी join करेंगे तो यह भी same ही line पे अपने पास आ जाएगे अभी मेरे में graph paper नहीं मेरे पास इसलिए थोड़ा graph थोड़ा टेड़ा वेड़ा सा आ रहा है बाकि तुम लोग graph paper में जब अच्छे से scale से बनाओगे तो एकदम same to same graph आएगा एक लाइन दूसरी लाइन को पर आएगे ठीक है क्लास का टाइम चेंज नहीं हो सकता यह रहे हैं कि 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 हां बटा मैं बहुत गुस्से में हुँ तुम लोगों ने कल बहुत सारी बाते की और मैंने मना किया उसके बाद थोड़ा नीचे लेना दूसरे टाइप का किस तरह का क्वेश्चन करवाएं बटा नीचे लेना और और नीचे और नीचे हां और नीचे मैं भी अभी आया हूं और जाने भी बाला हूं नेक्स्ट मन्त कोई प्रब्लम नहीं है तुम सारी क्लास को डिस्टब भी तो करते हो अपने को यहां इधर पढ़ने वाले बच्चे चाहिए ऐसे नीचे जो यहां चैटिंग करने आते ठीक है यह बात ध्यान में रखो इधर पढ़ाई के लिए आयो तो पढ़ाई पर ध्यान दो हाँ बटा 12 को भी बढ़ाते हैं ठीक है होगे स्क्रीन सोट ले लो इसका जल्दी से फटाक से अब टेबल कैसे बनाते देखें यह अपने पास यह एक्विशन है है ठीक है तो यहां से अपन क्या लिख सकता है ऐसा लिख सकते हैं क्या य को इधर ले जाते हैं और 2 को इदर ले आते हैं तो 3x-2 वह जाएगा ऐसा हो जाएगा जब x का वेल्यू जीरो रखूंगा इसमें तो 3 into 0-2 तो y यहां पर आपने लिख लिया क्या लिख लिख लिया 9x-6 equal to 3y जब मैंने x के value 2 रखा ते कहा जाएगा 9 2 जब 18 18-6 equal to 3y 12 equal to 3y तो y कहा जाएगा 12 upon 3 4 आ गया ठीक है उसके बाद x के value 3 रखा ते किता हो जाएगा 27-6 तो 21 equal to 3y तो y equal to क्या जाएगा 21 upon 3 7 आ जाएगा ठीक है यह अपने पास 3,7 हो जाएगा clear है यह screenshot लेलो फिर आगे चलते हैं थोड़ा से एक quiz और कर लेते हैं बटा भाई quiz भेज देना भाई quiz भेज दे quiz कंसिस्टेंट का पतलब होता है जिसका कोई solution होता है कंसिस्टेंट का मतलब विच है जिसलीशन विच है जिसलीशन विच है जिसलीशन रोगे कंदीशन को सुर्टेंट के यह जिल्दि blasting बता दौ Buffalo जान को करन गे आद। आदर हैं को सरका दो जोड़ी जल्दी चड़ी बता दो पहला क्वेश्चन देखते हैं बहुँ कंसिस्टेंट देखो तीन तरह के बता है अपने पहला इंटर्सेkk्टिंग इंटर्सेक्टिंग मतलब एक पॉइंट पो इंटर्सेक्ट करें तो उसका था क्या यॉनिक सोलीशन गुच दूसरा आपने पास था पर्लेल लाइन्स उसका आपने पास था नौ सलीशन तीसरा आपने पास था coincident lines इसमें आपने पास था infinite solution consistent का क्या मतलब है which has at least one solution तो वह एक solution इधर है और इधर तो infinite यह दोनों सिस्टम क्या हो जाएंगे consistent हो जाएंगे कौन-कौन से इंटर्सेक्टिंग लाइन्स वाला और coincident line intersecting और coincident d option is the correct answer पहले question के लिए ठीक है यह यह दूसरा हो गया क्या पूछ रहा है कि यह कौन सी लाइन पैरलल है coincident है यह intersecting है देख लेते हैं इसको आपने ऐसे लिए आपके 5x-15y-8 equal to 0 दूसरे क्या हो जाएगा 3x-9y-24 upon 5 equal to 0 इसको मालने थे a1x plus b1y plus c1 equal to 0 a15 b1-15 c1-8 यह पर a13 b1-9 c1-24 upon 5 ठीक है तो देखें a1 upon a2 कित्ता है रहा a1 upon a2 a1 upon a2 कित्ता है रहा वैटा 5 upon 3 b1 upon b2 भी देख लेते हैं b1 upon b2 कित्ता है रहा है minus 15 upon minus का 9 अच्छे b2 a2 b2 c2 रहा है b1 upon b2 कित्ता है रहा minus 15 upon minus से minus 3 से cancel करेंगे तो यह 5 ता हो यह 3 times a1 upon a2 equal to b1 upon b2 रहा c1 upon c2 भी देखें c1 upon c2 कित्ता है रहा है यह रहा आपने पास minus 8 upon minus 24 upon 5 यह denominator के denominator में तो यह तो उपड़ा जाएगा 8 3 जा तो यह भी अपने पास 5 upon 3 a1 upon a2 equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 तीनों equal आ रहें a1 upon a2 is equal to b1 upon b2 is equal to c1 upon c2 is equal to 5 upon 3 तीनों की value सेम आ रहे है 5 upon 3 के equal तो क्या हो जाएगा तो यह अपने पास हो जाएगा क्या कोइंसीडेंट लाइन हो जाएगे कोइंसीडेंट लाइन का क्या बतलाब है यह रहा कोइंसीडेंट वाला option a आ जाएगा इसके infinite solution होईगा ठीक है क्या हो जाएगा infinite solution हो जाएगा ड्रो दी ग्राफ अफ दी फोलोविंग इकविशंस ठीक है क्या बूल रहा है एक तो 2x minus y minus 2 equal to 0 2x minus y minus 2 equal to 0 ठीक है दूसरा आपने पास है 4x plus 3y minus 24 equal to 0 ठीजरा है y plus 4 equal to 0 ठीक है कौन सा क्वेस्टिन बता प्रिविएस एर क्वेस्टिन आप क्वेज फर्स्ट को कर देते हैं कंसिस्टेंट का मतलब कहा है बटा जिसका कम से कम देखो दो तरह के सिस्टम होते हैं एक होते हैं कंसिस्टेंट आप लीस्ट वन सलीशन आप लीस्ट वन सलीशन तूसरे होते हैं इनकंसिस्टेंट जिसका नौ सलीशन तो कंसिस्टेंट में कौन कौन से आएंगे तो है युणीक सलीशन वाला ऌर इंफिनी़सलिशन युणीवसलिशन मतलब इंटर्सेक्टेंट एंपिनीशन नाइट सलिशन मतलब कोइंचिदेंटेंट से एक है नौसलिशन मतलब पर्लेल लाइन्स ठीक है यह है इतने सी बात है ख्लेर है उसके बारे में बताएंगे बटा थेर्टिकल टेस्ट वाला टेस्ट के बारे में भी ठीक है आगे है शब को तो consistent कब होगा जातो intersecting हो या coincident हो और inconsistent के लिए पूछेगा तो parallel हो जाएगा clear है यह वाले सवाल पर ध्यान देते हैं obtain the vertices of the triangle so obtained also determine its area इसके बारे में करते हैं बात देखें यहाँ पर देखें पहले table बना ले यहाँ पर ऐसा हो जाएगा कि 2x minus y equal to 2 y को जाएगा तो y equal to 2x minus 2 हो जाएगा x और y की value निकाल जाएगा x equal to 1 रखेंगे तो बटा का जाएगा 2 into 1 2 minus 2 y equal to 0 x equal to 2 रखेंगे तो 2 into 2 4 4 minus 2 तो 1,0 and 2,2 से पास होए गई दूसरे वाला देखें यहाँ से आपन क्या रिख सकता है ऐसे रिख सकते हैं क्या 4x plus 3y is equal to 24 तो 3y equal to 24 minus 4x तो y equal to क्या जाएगा 24 minus 4x upon 3 यहां पर रख लेते हैं एक्स और y बैटा एक्स का वेल्यू क्या रहा कि पर x का वेल्यू 3 रख लेगा एक्स 3 रखेंगे तो यह का बढ़ाए 24 minus 12 upon 3 4 आ जाएगा है 12 upon 3 और अगर X के value आपन के रहेंगे 6 रखेंगे तो 24-24 upon 3 तो यह 0 आ जाएगा इसके लिए यहां पर क्या है y equal to minus 4 टेबल बनाएंगे तो क्या हो जाएगा X equal to कुछ भी हो Y equal to minus 4 ही रहेगा X equal to 0 ले ले और X equal to 1 ते है ऐसा कुछ जाएगा अजया आज आब देखे, अब तीनों का graph बना लेते हैं X, X dash, Y, Y dash, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, –1, –2, –3, –4, –1, –2, –3, –4, अब देखे, पहले वाली लाइन में 1, 0 कह में पहा रहा, पहले वाली लाइन के लिए बना लेते हैं, color red ले लेते हैं, 1, 0, एक्स पर चलना वन य पर चलना जीरो ते वाला पॉइंट हो जाएगा क्या है यह यह 1,0 ठीक है दूसरे वाला देखे 2,2 एक्स पर भी 2 चलना और वाई पर भी 2 चलना है एक्स पर भी 2 चलना है और Y पे भी 2 चल जा, ठीक है, ये दोनों को मिला लेते हैं, ये अपने पास पहली लाइन आ लेते हैं, पहली लाइन इस तरह से बन गई, ठीक है, उसके बाद दूसरे वाला देखें, दूसरे वाली लाइन को अपन ग्रीन से बना लेते हैं, ये ग्रीन से बना लेते हैं, 3,4, X प यह वाला पॉइंट यहां पर आगए यह 3,4 और दूसरा का है 6,0 6,0 का है एक्स पर 6 चलना वाई पर 0 यह दूसरा पॉइंट आ इन दोनों को मिला ले इन दोनों को भी मिला लिए ठीक है फिर क्या बोल रहा है अपने से x equal to 0 y equal to minus 4 यह वाला दूसरा का बोल एक्स equal to 1 y equal to minus 4 यह यह पॉइंट यह रहा है यह दोनों को मिला लेंगे अच्छा इसको तीसरे पैंसे मिलाते किसी से तीसरे वाली लाइन को अपन कौन से पैंसे इससे मिला लेते हैं यह अपने पास यह तीसरे वाली लाइन को यह अपने पास y plus 4 equal to 0 पहले वाली थी अपने पास 2x minus y minus 2 equal to 0 और यह वाला कौन सा है ग्रीन वाला यह अपने पास है 4x plus 3y minus 24 equal to 0 यह तीनों के अपने पास line आगे हां कुछ करना पड़े इनका बहुत चैट कर रहे हैं बाकी लोगों को भी नहीं पढ़ने दे रहे हैं तो यह यह वाला point क्या जाएगा यहां पर देखें यह वाला point क्या जाएगा y equal to तो इसमें minus 4 है y का value minus 4 रखेंगे इसमें तो क्या जाएगा minus 4 x equal to minus 1 तो यह तो हो गया minus 1, minus 4 यह वाला point कहा जाएगा कहीं इधर बार जाकर intersect करेंगे इधर लिख रहा हूं मैं यह वाला point क्या जाएगा बटा यह वाला point अपने पास आजाएगा y तो minus 4 यहां देखें 4x यह किता हो जाएगा minus 12 minus 24 is equal to 0 तो यह किता हो कि minus 36 तो यह हो जाएगा अपने पास 9, minus 4 यह वाला point जो इधर इधर वाला vertex आएगा यह वाला vertex हमें पता ही किता है 3,4 यह दोनों तो 3,4 पर intersect कर रहे हैं तीनों vertex निकल गए तीनों vertex निकलने के बाद आपन क्या करेंगे क्या पूछा है उसने also determine its area बेटा triangle के area का formula पता है कि area of triangle पिसे चले के अपने पिसेचल है क्याप, पिसेचल है अप्र, कि एरेजर है एरिया आफ़ ट्राइंगल है पैन भी सलेक्ट करना पड़े हाँ एरिया आफ़ ट्राइंगल क्या होता है हाँ बेस इंटू हाइट देखें बहुत सही काफी सही बताया आप लोगों नहीं यह तो बेस हो जाएगा नमाइनस वहन रमपर आउंस फॉल अ यह यहां पर इसका भी बैस काम नूस्पेश तो height किते हो जाएगे बेटा height height y6 पर measure कर लेते हैं यहां पर y equal to minus 4 है और यहां पर y equal to 4 है तो यह हो जाएगा अपने पास 4 minus minus का 4 8 हो जाएगा area of triangle किता हो गया half 10 into 8 यह 5, 8 जाए, 40 इसके area आजाएगा 40 square units है ठेक है किसी को कोई डाउट तो नहीं है इसमें जल्दी बता दो हाँ रिपीट करते हैं पहले तीनों लाइन बना ली जो भी अपने पास एकवेशन दे रखी थी रहें तुकर है पनाने के लिए हमने क्या किया उसके बाद वरटेक्स निकल जाएंगे यहां परय उक्षोट ग тобanden में y equal to minus 4 रखेंगे तो एक्स माइनस माइनस 4 प्लेस्ट तो 2x प्लस 4 माइनस 2 2x plus 2 x equal to minus 1 minus 1 minus 4 आ गया यह 3,4 पर दोनों इंट्रसेक्ट कर रहे थी यह वाला आ गया 9, minus 4 ठीक है तो area of triangle क्या होता है half base into height तो बेस्स तो बटा यह वन ओझाया के यहां से लेकर यहां तक क्या base हो जाएगा मतलब minus 1 से लेकर 9 से यह तक यह तो fix माइनस 4 यह भी माइनस 4 तो यह सका base किता हो माइनस 1 से लेकर 9 तक 10 हो गया 9 minus minus कवण तो 10 हो गये तो तोटल किता हो कि 4 माइनस माइनस 4 8 अपने पास यह हाँ बेस इंटू हाइट अपने पास इसके एरिया किता जाएगा 40 स्क्वेर उनिट्स प्लेर है स्क्रीन सोट देले जल्दी से हाँ हाँ बाल वीर ने बोला है कि से टेबल कैसे बनाते हैं देखो यह इधर देखा अभी यह अपने पास एक्वेशन थी यहां से य का मान निकाल लिया मैंने क्या हो गया टू एक्स माइनस टू ठीक है है ठीक तो यहां पे X का वेल यडू 1 रखेंगे तो यह को जाएगा टू इन्टो पन उटीक एकस क्या रहाखेंगे टू रहाखेंगे त Из तरह से भी ठीक है दो बाटा है यह माइनडस 1 से लेकर कहा था कि इधर 9 अधा तब 9 तो positive में और minus 1 negative तोटल केतना हो गया WHY यह रहा 9 यह रहा यह वाला पॉइंट फिरवाला vertex से वो 9 ठिक्स है कम वर्टेख्स बता रहे हैं यह वाला क्या है यह वाली line equation का यह प्लस 4 इकल टू 0 मतरा इस वाली line पर y फोल टो माइनस 4 ही रहेगा और वैसे आप ऐसे भी निकाल सकते हो आप कैसे निकाल सकते हो जब आप ग्राफ बनाओगे न तो यहां पर जो यह वाला पॉइंट आएगा तीनों का यह वाला जो पॉइंट आएगा ग्राफ में देख लेना कौन से पॉइंट है समझ रहे और जब ग्राफ से बनाओगे तो यह वाला स्केल से मेजर कर लेना बेस स्केल से मेजर कर लेना और हाइट भी स्केल से मेजर कर लेना हो जाएगा बेस जब आपन ग्राफ में बनाओगे तो ग्राफ में क्या होगा इस्केल से मेजर कर लेना वाई कितने अपने पास तिन्स आ रही है समझें है ठीक है इस स्केल से मेजर कर लेना बेस भी और हाइट भी आ जाएगा इधर तो अपने पास स्केल है नहीं बोर्ड भी बड़ा इतना बड़ा स्केल लाना पॉसिबल भी नहीं यह इसका आजाएगा आंसर यह घर पर कर लेने यह वाला क्वेश्चन कि यह होंवर्ग में किसी को डाउट है कि कल अपन ने तीन क्वेश्चन दिये थे होंवर्ग में ठीक है तीन सवाल किसी को डाउट है कि इसमें कि जल्दी से बता दो किसी को डाउट नहीं है डाउट हाँ यह आज का हूं भॉक है तीन सवाल है एक दो लेलो स्क्रीन सोट जल्दी से और यह तीसरा क्या बोल रहा है उन कंपेरिंग रेश्योंस फाइंड आप वेदर दी फॉलॉइंग पेर अफ लीनेर एक्वेशन्स एर कंसिस्टेंट और in consistent consistent का मतलब क्या है या तो क्या है या निचे यूणीक स्व्यसिशन या infinite solution inconsistent मतलब लो सलुशन अच्व पहले बाले में डाउट है क्या बोलता है क्या बोल रहा है अलताब तैल इस डॉटर्टर 7 years ago I was seven times as old as बो कैसे करते हैं ऐसे क्या बोल रहा है अफ्ताब तेल्स इस डोटर शेवन यह अगो I was seven times as old as you were then the pala present is man at the late present age of Altaab is अफ्ताब x years and present is of his daughter यह माल लेते हैं अपन वाई यह ठीक है एक सियर्स और वाई यह दोनों की एज माल लिए क्या बोलना seven years ago तो seven years ago इसकी तो जाए एक स्माइनस seven यह कह आई वाज seven times तो मतलब यह seven times था किसके y-7 के एक एक्वेशन तो यहां से जाएगी ठीक बटा seven years ago की बात कर रहा है मतलब इससे साथ साल पहले की बात कर रहा है समझगे फिर क्या बोल रहा है also three years from now अब यह तीन साल बाद की बात कर रहा है मतलब इसकी यह तो जाए x plus three i sell be three times तो यह कित्ता तीन गुना हो जाएगा y plus three ठीक है यह एक्वेशन नंबर दो इस नोट दिस इंट्रेस्टिंग रिप्रेजेंट इस सिच्वेशन अलजेबरिकली एंड ग्राफिकली दोनों एक्वेशन निकाल लेंगे और वहां से है उनको ग्राफ पर ड्रो करके बता देंगे जैसे कल आपन ने किया था आज भी कई काफी है ठीक है और कोई सवाल है डाउट किसी को कि चलो आज की क्लास आपन करते हैं यहीं पर समाप फिर से मिलते कल की ख नास में अपन बात करेंगे इसकी substitution method की algebraic method अपने पास total तीन होते हैं substitution elimination और cross multiplication cross multiplication syllable से हट गया है तो आपन पहले substitution के बात करेंगे फिर elimination की और उसके बाद कुछ word problems करेंगे word problem भी है इसमें यह हटी नहीं word problem के बारे में थोड़ी चर्चाए करेंगा आने वाली classes चलो बाबाई वच्चों फिर से मिलते हैं कल के class में अब झाल झाल